Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरी वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 88 यानी 88। तो चलिए देखते हैं अपने अगले प्रश्न। गौर करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी रचना रेखा चित्र है? निम्नलिखित में से कौन सी रचना रेखा चित्र है? तो ऑप्शन ए पथ के साथी, पथ के साथी एक रेखा चित्र है। ठीक है, अब देखो ऑप्शन को गौर से देखो। पथ के साथी ये भी महादेवी वर्मा की रचना है। श्रृंखला की कड़ियां ये भी महादेवी वर्मा की रचना है। यामा ये भी महादेवी वर्मा की रचना है और दीपशिखा भी महादेवी वर्मा की रचना है। अब देखो उन्हीं की रचनाओं में से पूछ लिया गया है कि रेखा चित्र कौन सा है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए पथ के साथी महादेवी वर्मा का रेखा चित्र है। ठीक है, जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2012 में पूछा गया प्रश्न है ये। ठीक, अगला प्रश्न है दोस्तों, स्मृति की रेखाएं, स्मृति की रेखाएं रेखांकन के रचनाकार कौन है? तो स्मृति की रेखाएं रेखांकन के रचनाकार हैं दोस्तों ऑप्शन बी महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा की रचना है स्मृति की रेखाएं। ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर से सुनेंगे। महादेवी वर्मा द्वारा लिखित पथ के साथी में निम्नलिखित में से किस साहित्यकार का संस्मरण नहीं है? तो ध्यान से सुने, महादेवी वर्मा द्वारा लिखित पथ के साथी में निम्नलिखित में से किस साहित्यकार का संस्मरण नहीं है? तो नहीं है वाला प्रश्न है, गौर करेंगे। ऑप्शन डी अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का संस्मरण नहीं है। ठीक है, ध्यान रखें। बाकी मैथिली शरण गुप्त, रविंद्रनाथ टैगोर और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इन सभी साहित्यकारों का संस्मरण पथ के साथी में है। ठीक है, ध्यान रखें। किसका नहीं है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का संस्मरण नहीं है। ठीक है, तो जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2017 और यूपीपीएससी एलटीडी ग्रेड परीक्षा 2018 में आया हुआ प्रश्न है ये। व्याख्या पर गौर करेंगे दोस्तों। महादेवी वर्मा ने अपने संस्मरण पथ के साथी में अपने समकालीन रचनाकारों का चित्रण किया है। किसका चित्रण किया है? अपने समकालीन रचनाकारों का। अब कौन-कौन थे देखते हैं इनके समकालीन। तो पथ के साथी में रविंद्रनाथ टैगोर, मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, सुभद्रा कुमारी चौहान, और सियाराम शरण गुप्त, इन सभी के उत्कृष्ट शब्द चित्र हैं। किसमें? पथ के साथी में। तो ध्यान रखें। और किसका नहीं है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का संस्मरण उसमें नहीं किया गया है। इन सभी का चित्र है, ठीक है, शब्द चित्र है उसमें। किसमें? महादेवी वर्मा की रचना के संस्मरण पथ के साथी में, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, महादेवी जी ने महादेवी जी ने किस रचना में पशु पक्षियों के रेखाचित्र प्रस्तुत किए हैं? तो महादेवी जी ने ऑप्शन डी मेरा परिवार, मेरा परिवार, ठीक है, मेरा परिवार रचना में पशु पक्षियों के रेखाचित्र प्रस्तुत किए हैं। तो ध्यान रखेंगे आप। नवोदय विद्यालय प्र, प्रवक्ता परीक्षा 2014 में पूछा गया प्रश्न है, ऑप्शन डी मेरा परिवार, ठीक है। महादेवी जी ने किस रचना में पूछा है? तो बताएंगे आप, मेरा परिवार में पशु पक्षियों के रेखाचित्र प्रस्तुत किए हैं, ठीक है। व्याख्या देखते हैं। महादेवी वर्मा का रेखाचित्र मेरा परिवार 1972 में पशु पक्षियों के चित्र उकेरे गए हैं, ठीक है, पशु पक्षियों के चित्र उकेरे गए हैं। पथ के साथी 1956 में उन्होंने समकालीन लेखकों के संस्मरणात्मक चित्रों का संकलन किया है, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण व्याख्या है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा रेखा चित्र महादेवी वर्मा का नहीं है? तो नहीं है वाली बात है, ठीक है, पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन डी मंटो मेरा दुश्मन, मंटो मेरा दुश्मन महादेवी वर्मा का रेखा चित्र नहीं है। बाकी अतीत के चलचित्र, पथ के साथी और स्मृति की रेखाएं, ये इनके रेखा चित्र हैं, ठीक है। Tgt परीक्षा 2005 में पूछा गया प्रश्न है ये। व्याख्या देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों। मंटो मेरा दुश्मन, मंटो मेरा दुश्मन महादेवी वर्मा का रेखाचित्र नहीं है, बल्कि उपेंद्र नाथ अश्क का संस्मरण है। किसका संस्मरण है? उपेंद्र नाथ अश्क का संस्मरण है मंटो मेरा दुश्मन। नाम याद रखें, मंटो मेरा दुश्मन किसका है ये? उपेंद्र नाथ अश्क का संस्मरण है। और दोस्तों बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है ये, ठीक है। तो इनका एक अन्य संस्मरण और भी है, किस नाम से? बेदी मेरा हमदम मेरा दोस्त, बेदी मेरा हमदम मेरा दोस्त इनका एक अन्य संस्मरण है। किसका? उपेंद्र नाथ अश्क का।
ठीक है, अन्य महत्वपूर्ण तथ्य भी देख लेते हैं। कौन कौन से? उपेंद्र नाथ अश्क के रेखा चित्र हैं। कौन कौन से? रेखाएं और चित्र, रेखाएं और चित्र किस नाम से? उन्नीस सौ, सॉरी कब आया ये? 1955 ईस्वी में आया रेखाएं और चित्र। फिर है दोस्तों उपेंद्र नाथ अश्क ने चेहरे, चेहरे अनेक, ध्यान से सुने, चेहरे अनेक पांच भाग, जो कि पांच भागों, पांचवें भाग है, ठीक है, पांच भाग में है, 1977 से 88 तक, ठीक है, आया। इसमें अपनी जीवन कथा प्रस्तुत की है। किसमें? चेहरे अनेक में। तो याद रखें, ठीक है। तो देखो विषय, विषय से ही पता, मतलब जो इसका शीर्षक है उसी से पता चल रहा है कि चेहरे अनेक, ठीक है। तो किस तरह से लोग डबल फेस वाले होते हैं, तो ये चीजें इस तरह से आप उनमें पढ़ेंगे। तो एक बार पढ़ करके देखें, चीजें आपको और ज्यादा बेहतर ढंग से समझ में आएंगी, ठीक है। आ, आगे चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, निम्नलिखित में कौन रेखाचित्र विधा की रचना नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा रेखाचित्र विधा की रचना नहीं है? तो ऑप्शन ए कठ गुलाब, ठीक है, कठ गुलाब एक रेखाचित्र नहीं है, ध्यान रखेंगे। Tgt परीक्षा 2013 में पूछा गया प्रश्न है ये, गौर करें। कठ गुलाब किसका है ये? मृदुला गर्ग का है, अगर आपको पता हो तो ठीक है, और नहीं पता तो आप पता कर लें और पढ़कर देखें, तब आपको समझ में आएंगी चीजें, ठीक है। बहुत ही अच्छा है ये, नॉवेल है ये, ठीक, उपन्यास है। आगे देखते हैं, व्याख्या देखेंगे दोस्तों। ऑप्शन ए अभी हमने देखा कठगुलाब, ठीक है, तो प्रतिष्ठित हिंदी कथाकार मृदुला गर्ग का नवीनतम उपन्यास कठ गुलाब है। कौन सा है? कठ गुलाब है, ठीक है। जबकि क्षण बोले कण मुस्काए, ऑप्शन देखें सामने, क्षण बोले कण मुस्काए, ये किसका है? ये कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी का की रचना है, ठीक है। किसकी? कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर की रचना है क्षण बोले कण मुस्काए, ठीक है। आगे देखते हैं पुरानी स्मृतियां, पुरानी स्मृतियां, ठीक है, ये किसकी है? प्रकाश चंद्र गुप्त, प्रकाश चंद्र गुप्त की है। इसके अलावा कौन सी? रेखाएं बोल उठी, रेखाएं बोल उठी किसका रेखा चित्र है ये? देवेंद्र नाथ सत्यार्थी का। तो देवेंद्र सत्यार्थी का रे, रेखा चित्र है रेखाएं बोल उठी, याद रखेंगे दोस्तों, देवेंद्र नाथ नहीं है, देवेंद्र सत्यार्थी है, ठीक है। तो ध्यान रखें, ये कुछ रेखा चित्र हैं आपके सामने। और जबकि ऑप्शन में आपको क्या दिया गया है? मृदुला गर्ग का नवीनतम उपन्यास कठ गुलाब, ठीक है। तो इस तरह से भी उत्तर और प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित संस्मरण नहीं है। फिर से नहीं है वाला प्रश्न है दोस्तों, मैंने अब आपसे अभी कहा और बार-बार कह रही हूँ, इस तरह के प्रश्नों को बहुत ही ध्यान से करें, ठीक है। यहीं पे आकर के कंफ्यूजन होती है और हमारा एग्जाम गलत हो जाता है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज का, ठीक है। जैसे ही प्रश्न आए तो अपने सामने नहीं पे एकदम से फोकस करो, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है प्रश्न, महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित संस्मरण नहीं है। तो किसकी बात हो रही है यहाँ पर? महावीर प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। तो द्विवेदी युग जाना जाता है ना, ठीक है। तो आगे देखते हैं ऑप्शन बी, इधर उधर की बातें, इधर उधर की बातें महावीर प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा रचित संस्मरण नहीं है, ठीक है। पीजीटी परीक्षा 2011 में आया हुआ प्रश्न है ये। आगे देखते हैं, व्याख्या पर ध्यान देंगे दोस्तों। अनुमोदन का अंत, अनुमोदन का अंत फरवरी 1905 में, फरवरी 1905 में, और सभा की सभ्यता, सभा की सभ्यता अप्रैल 1907 में, और विज्ञान आचार्य, विज्ञानाचार्य वसु का विज्ञान मंदिर जनवरी 1918, ठीक है। ध्यान रखें, तीन यहाँ पे रचनाएं हैं, कौन कौन सी? अनुमोदन का अंत, सभा की सभ्यता और विज्ञानाचार्य वसु का विज्ञान मंदिर, ठीक है। महादेवी, महावीर प्रसाद द्विवेदी के संस्मरण हैं, ठीक है। तो ये सभी क्या हैं? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के संस्मरण हैं। जबकि इधर उधर की बातें, इधर उधर की बातें मई 1918, मई 1918 में आई रचना संस्मरण है, और रामकुमार खेमका का संस्मरण है। किसका? रामकुमार खेमका का संस्मरण है इधर उधर की बातें, ठीक है। आगे देखते हैं अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, गौर करेंगे दोस्तों। जगत बिहारी, जगत बिहारी सेठ ने मेरी बड़ी छुट्टियों का प्रथम सप्ताह, ठीक है, मेरी बड़ी छुट्टियों का प्रथम सप्ताह कब आया ये? जून 1913 में, ठीक है। फिर है पांडुरंग खान खोजे, इनकी, इनका, इनकी रचना है वॉशिंगटन, वॉशिंगटन महाविद्यालय का संस्थापन दिनोत्सव, ठीक है। क्या नाम है? वॉशिंगटन महाविद्यालय का संस्थापन दिनोत्सव कब आया? अक्टूबर 1913 में, ठीक है। फिर प्यारेलाल मिश्र की रचना है ध्यान से सुने, संस्मरण है ये, क्या है? लंदन का फॉग या कुहेरा, लंदन का फॉग या कुहेरा फरवरी 1908 में, फरवरी 1908 में आई संस्मरणात्मक कृति है। किसकी है ये? प्यारेलाल मिश्र की। तो यहाँ पे हमने बात की दोस्तों जगत बिहारी सेठ की, पांडुरंग खान खोजे की, प्यारेलाल मिश्र की और किसकी बताइए। और अभी हमने प्रश्न में की थी महादेवी वर्मा, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की। ठीक है, तो ध्यान देंगे, जगत बिहारी सेठ, इनकी रचना है मेरी बड़ी छुट्टियों का प्रथम सप्ताह। पांडुरंग खा, खान खोजे वॉशिंगटन महाविद्यालय का संस्थापन दिनोत्सव, और है प्यारेलाल मिश्र लंदन का फॉग या कुहेरा। ठीक है, ये सभी क्या हैं? संस्मरण हैं। आगे देखते हैं काशी प्रसाद जायसवाल। काशी प्रसाद जायसवाल ने इंग्लैंड के देहात में, कहाँ पर? इंग्लैंड के देहात में महाराज बनारस का कुआं। ध्यान से सुने, इंग्लैंड के देहात में महाराज बनारस का कुआं, जुलाई 1917 में आया हुआ संस्मरण है, लिखा। ठीक है, किसने? काशी प्रसाद जायसवाल ने। अन्य देखते हैं जगन्नाथ खन्ना। जगन्नाथ खन्ना का संस्मरण है दोस्तों अमेरिका आने वाले विद्यार्थी को सूचना। अमेरिका आने वाले विद्यार्थी को सूचना जगन्नाथ खन्ना का संस्मरण है, दिसंबर 1911 में आया था ये। ठीक है, लेटेस्ट। फिर है दोस्तों भोला दत्त पांडे। भोला दत्त पांडे ने मेरी नई दुनिया, मेरी नई दुनिया संबंधिनी राम कहानी, मेरी नई दुनिया संबंधिनी राम कहानी। ठीक है, दिसंबर 1909 में आया संस्मरण है ये। किसका है ये? भोलानाथ भोला दत्त पांडे का। ठीक है, तो ये कुछ संस्मरण आपके सामने है, आपको पता होना चाहिए। ठीक है, गौर करेंगे अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से कौन सा संस्मरण रेखाचित्र विधा की रचना नहीं है? तो रेखाचित्र विधा की रचना नहीं है ऑप्शन डी ज्योति विहग। ज्योति विहग संस्मरण रेखाचित्र विधा की रचना नहीं है। आश्रम पद्धति प्रवक्ता परीक्षा 2012 में आया हुआ प्रश्न है ये। ठीक है, ध्यान देंगे व्याख्या पर। पद्म पराग, पद्म सिंह शर्मा, अतीत के चलचित्र, महादेवी वर्मा। ध्यान से सुनते जाएं, पहले रचना है फिर रचनाकार का नाम है। ठीक है, तो गौर करेंगे।
पद्म पराग किसकी रचना है ये? पद्म सिंह शर्मा की। ठीक है, अतीत के चलचित्र किसका है ये? महादेवी वर्मा। फिर है माटी की मूर्तें, माटी की मूर्तें किसकी रचना है? राम वृक्ष बेनीपुरी की। ठीक है, और ये सभी क्या हैं? ये किस विधा की रचनाएं हैं? संस्मरण रेखा चित्र हैं। क्या है? संस्मरण रेखा चित्र हैं। ठीक है, ज्योति विहग, ज्योति विहग। फिर है शांति प्रिय द्विवेदी द्वारा रचित सुमित्रा नंदन पंत पर लिखी गई आलोचनात्मक पुस्तक है। ज्योति विहग क्या है दोस्तों? ज्योति विहग जिसके बारे में अभी हमने ऑप्शन में देखा कि ये संस्मरण रेखाचित्र नहीं है। अगर संस्मरण रेखाचित्र नहीं है तो फिर क्या है ये? यह एक आलोचनात्मक पुस्तक है। और किस पर लिखी गई है? सुमित्रा नंदन पंत पर लिखी गई आलोचनात्मक पुस्तक है। अब किसने लिखी है? शांति प्रिय द्विवेदी द्वारा लिखी गई आलोचनात्मक पुस्तक है ज्योति विहग। ठीक है, क्लियर। अब देखते हैं अगला प्रश्न। गौर करेंगे दोस्तों, श्री राम शर्मा की बोलती प्रतिमा, बोलती प्रतिमा रचना की विधा क्या है? ठीक है, तो यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा जा रहा है। सबसे पहले रचनाकार का नाम देखें, श्री राम शर्मा, इनकी रचना है बोलती प्रतिमा। इसकी विधा पूछी जा रही है, किस विधा की रचना है? तो ऑप्शन ए, यह एक रेखा चित्र है। क्या है? यह एक रेखा चित्र है। Tgt परीक्षा 2010 में पूछा गया प्रश्न है ये। ठीक है, आगे देखते हैं। पंडित, व्याख्या पे गौर करेंगे दोस्तों। पंडित श्रीराम शर्मा के रेखा चित्रों का संग्रह बोलती प्रतिमा, बोलती प्रतिमा 1937 के नाम से प्रकाशित हुआ। उनका एक रेखा चित्र जंगल के जीव, जंगल के जीव भी है। वर्ष 1936 से 37 से, वर्ष 1936 से लेकर 37 से हिंदी रेखा चित्र में विकास की रेखाएं क्रमिक रूप से मिलने लगती हैं। ठीक है, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।